जावा सीखने के लिए हमारे चैनल Learn Coding को SUBSCRIBE करें। आज का हमारा टॉपिक है java token. हम आपको token के बारे में बताएंगे, तो उससे पहले ये बता दो कि विदाउट tokens आप एक भी JAVA प्रोग्राम नहीं बना सकते। इतना इम्पोर्टेंट टॉपिक है ये। तो व्हाट इज़ tokens, ये होता क्या है, फुल एक्सप्लेनेशन मतलब एक एक चीज़ मैं बताने वाला हूँ एग्जाम्पल के साथ। तो ये क्या होता है token? Token is the smallest elements of a program. ये हमारे प्रोग्राम का एक छोटा सा एलिमेंट होता है, यानी छोटा सा हिस्सा होता है, that is identified by a compiler, जिसे कंपाइलर के द्वारा आइडेंटिफाई किया जाता है। ठीक है, every Java statements and expressions are created using tokens. यहीं पे पता चल गया tokens का इम्पोर्टेंस क्या है। जावा में आप जो भी स्टेटमेंट्स या फिर एक्सप्रेशंस देते हो वो आप बिना tokens के नहीं कर सकते। तो एग्जाम्पल स्टार्ट करने से पहले इस साइड में मैं लिखना चाहूँगा कि कितने tokens होते हैं जावा में। ये हो गया हमारा tokens हेडिंग। सबसे पहला tokens होता है हमारा कीवर्ड, सेकंड होता है हमारा आइडेंटिफायर। कीवर्ड और आइडेंटिफायर के बारे में मैंने आपको बताया है सेपरेट वीडियो में। उसके बाद होता है हमारा ऑपरेटर, ऑपरेटर भी एक token है। फिर आ जाता है हमारा सेपरेटर। सेपरेटर के बारे में शायद आप ना जानते हो तो मैं बताऊंगा, आप टेंशन मत लीजिए। उसके बाद यहाँ पे लास्ट में आ जाता है हमारा लिटरल। तो इतने ही token होते हैं जावा में। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अभी अपना एग्जाम्पल प्रोग्राम लिखना। उसके बाद हमने अपने प्रोग्राम में कितने tokens को यूज़ करा है एक छोटे से प्रोग्राम में, वो आपसे डिस्कस करेंगे। मान लो हमने यहाँ पे एक सिंपल सा क्लास बनाया, क्लास ए। इस क्लास ए के अंदर हमारे पास होगा public static void main method. इसमें क्या लिखा होता है, इसमें लिखा होता है स्ट्रिंग्स ऑफ एरे वेरिएबल। उसके बाद इस मेन मेथड के अंदर हमने वेरिएबल्स बनाए इंट ए टेन और बी में हमने ट्वेंटी रखा। उसके बाद हमने अगली लाइन में int C equal A plus B करा और हमने फिर क्या किया, system dot out dot print L N में सी को प्रिंट कर दिया और ये कार्ली ब्रैकेट मेन मेथड की क्लोज की और ये इसकी क्लोज की। तो यहाँ पे इस तरह से हम दिखा देते हैं ताकि प्रोग्राम अच्छा लगे देखने में। ठीक है, तो इस प्रोग्राम में हमने कितने tokens को यूज़ किए हैं, सबसे पहले बात कर लेते हैं token नंबर वन कीवर्ड्स की। पहला कीवर्ड हो गया हमारा ये क्लास। क्लास एक कीवर्ड है जावा में। यहाँ पे पब्लिक स्टैटिक वॉइड तीन कीवर्ड यहाँ पे यूज़ किया गया है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे देखो इंट, हमने इंट भी यूज़ करा, इंट भी एक कीवर्ड है। तो देखो एक छोटा सा प्रोग्राम बनाने के लिए one two three four five हमने कीवर्ड्स यूज़ कर डाले।
अभी बात करते हैं token नंबर सेकंड आइडेंटिफायर की। इस प्रोग्राम में हमने कितना आइडेंटिफायर यूज़ करा है। क्लास नेम हो गया आइडेंटिफायर, मेथड नेम हो गया आइडेंटिफायर, ये जो मेन है ये आइडेंटिफायर है। उसके बाद वेरिएबल्स का नेम आइडेंटिफायर हो गया। तो आप देखो गाइस, एक छोटे से प्रोग्राम में हमने कितने जगह आइडेंटिफायर्स भी यूज़ कर डाला। थर्ड हो गया ऑपरेटर, यहाँ पे देखो ये प्लस हो गया ऑपरेटर, ये इक्वल जो दिख रहा है ये भी असाइनमेंट ऑपरेटर है, तो ये भी ऑपरेटर है, तो हमने यहाँ पे ऑपरेटर भी यूज़ कर लिया। सेपरेटर, सेपरेटर क्या करता है, स्टेटमेंट्स को सेपरेट करता है। तो ये जो कार्ली ब्रैकेट आपको दिख रहा है ना, ये सेपरेटर है। ये क्लास का कार्ली ब्रैकेट क्लास की बॉडी को अलग रखा हुआ है और मेन मेथड का कार्ली ब्रैकेट मेन मेथड को अलग सेपरेट करके रखा हुआ है, जबकि ये मेन मेथड इस क्लास के अंदर ही है। तो मेन मेथड के स्टेटमेंट को इसने अलग सेपरेट करके रखा हुआ है, ये कार्ली ब्रैकेट, यही होता है सेपरेटर। और लिटरल, देखो हमने इसमें वैल्यू डाल दिया टेन, तो ए का वैल्यू टेन ही रहेगा, जितने बार ए को प्रिंट करोगे ये टेन प्रिंट होगा। तो हमने सभी tokens को इस छोटे से प्रोग्राम में यूज़ कर लिया। तो इसी छोटे-छोटे एलिमेंट्स को अगर हम मिला के कोई प्रोग्राम बनाते हैं तो वही होता है tokens. इसीलिए तो बोला जाता है smallest elements of a program is called tokens. छोटा-छोटा एलिमेंट बन के ये प्रोग्राम हमारा बन गया। अभी मैं आपको एग्जाम्पल बताता हूँ कि कीवर्ड्स का एग्जाम्पल क्या होता है। सबसे पहला हमने आपको token में क्या लिखाया है, हमने आपको लिखाया है कीवर्ड्स। तो कुछ कीवर्ड्स के नाम बता देते हैं, जैसे यहाँ पे इंट एक कीवर्ड है हमारे प्रोग्राम में, उसके बाद स्टैटिक, वॉइड, ये सभी कीवर्ड है। टोटल 50 कीवर्ड्स है JAVA में, दो अनयूज्ड है, 48 हम यूज़ करते हैं, ठीक है। सेकंड हो गया हमारा यहाँ पे देखो आइडेंटिफायर। अभी आप बोलोगे आइडेंटिफायर क्या होता है, यहाँ पे उसका भी एग्जांपल मैं आपको करके दिखा देता हूँ ताकि आपका एक भी डाउट ना बचे। आइडेंटिफायर होता है वेरिएबल, वेरिएबल का जो भी नेम, मेथड का नेम, ठीक है, नेम, उसके बाद क्लास का नेम, सिर्फ और सिर्फ किसी भी चीज़ का नेम, पैकेज का नेम, ठीक है, वो होता है आइडेंटिफायर, ये नेम को रेफर करता है। उसके बाद ऑपरेटर है हमारा थर्ड tokens. तो ऑपरेटर क्या होता है, इसका भी एग्जांपल हम आपको बता देते हैं। Operator plus minus multiplication division remainder. उसके बाद यहाँ पे आप लॉजिकल एंड भी लिख सकते हो, लॉजिकल और भी लिख सकते हो। जितने भी ऑपरेटर होते हैं आप उन सभी को इंक्रीमेंट ऑपरेटर, डिक्रीमेंट ऑपरेटर, ये सभी। फोर्थ नंबर पे यहाँ पे देखो सेपरेटर है। सेपरेटर आपके लिए एक नया वर्ड होगा, आप इसके बारे में जानना चाहते होंगे कि सेपरेटर होता क्या है। यह स्टेटमेंट को सेपरेट करने का काम करता है। सबसे पहला सेमी कॉलन, ये भी सेपरेटर है। सेकंड हो गया कॉमा, थर्ड हो गया डॉट, उसके बाद हो गया ये लेबल यानी कॉलन, फिर हो गया ये पैरेंथेसिस जो मेथड में यूज़ करते हैं, और ये कार्ली ब्रैकेट। ये सभी सेपरेटर है, ये भी स्टेटमेंट को सेपरेट करता है, कॉमा भी सेपरेट करता है। प्रोग्राम में चलिए दिखा देते हैं। जैसे यहाँ पे देखो हमने इंट ए इक्वल टेन लिखा, बीच में ये कॉमा है ना, ये सेपरेट कर रहा है कि ये ए अलग वेरिएबल है, ये बी अलग वेरिएबल है, जो कि एक ही डेटा टाइप को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। सेपरेटर बीच में कॉमा है। और लास्ट में देखो ये सेमी कोलन लगा हुआ, मतलब ये एक स्टेटमेंट हो गया, उसके बाद हमने जो अगली लाइन में लिखा वो अलग स्टेटमेंट होगा, और हर स्टेटमेंट के एंड में ये सेमी कोलन सेपरेटर होता है। और कोई भी मेथड बनाते हैं तो यहाँ पे भी देखो सेपरेटर होता है, ये भी सेपरेटर है, ठीक है। तो tokens का क्या यूज़ है JAVA में आपको समझ में आ गया होगा। मैंने अच्छे से आपको बता दिया कि अगर सभी tokens को थोड़ा-थोड़ा यूज़ करोगे ना तो एक बड़ा सा प्रोग्राम बन जाएगा। इसीलिए तो बोला जाता है smallest unit of program is called tokens. Video पसंद आया हो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पे नए हैं चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए।